हेलो दोस्तों, समय और काम का सेकंड पार्ट में आप लोग का स्वागत है। और जैसा कि दोस्तों आपको हमने पिछले वीडियो में बताया भी था कि हमारा समय और काम का जो सेकंड पार्ट आएगा उस पार्ट में हम लोग बच्चा, औरत और आदमी से संबंधित जो समय और काम का प्रश्न होता है उन सभी प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करने के लिए सीखेंगे। और अगर ऐसा एग्ज़ाम आपके ऐसा प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आता है तो आप उसे हंड्रेड परसेंट आज के बाद आप सॉल्व करके आओगे, ठीक है, और बिल्कुल सही सॉल्व करोगे। पिछले वीडियो में हमने एक एक क्वेश्चन आप लोग को होमवर्क के रूप में दिया था, तो उन होमवर्क को पहले हम लोग क्लियर करते हैं। हमारा होमवर्क का प्रश्न क्या था इसको ज़रा देखते हैं। होमवर्क का हमारा प्रश्न ये था दोस्तों, कहता है कि पांच पुरुष किसी काम को चार दिन में पूरा करे तथा तीन महिला उसी काम को पाँच दिन में पूरा करे तो पुरुष व महिला का कार्य क्षमता का अनुपात क्या है। अगर ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में आता है तो आप कैसे सॉल्व करोगे, कैसे आप सॉल्व करोगे दोस्तों? अगर आपको आता है तो कमेंट में बताइए। आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों को ऐसा प्रश्न सॉल्व करने के लिए आता होगा। आपको क्या करना है, जो बोल रहा है उसको पहले आप लिखें। कह रहा पांच पुरुष, तो पुरुष को बोलते हैं मैन यानी आदमी, यानी पांच मैन हो गया, ठीक है। पांच मैन क्या करता है कि किसी काम को चार दिन में करता है, आप लिख दें, ठीक है। आप कहता है तीन महिला, महिला को बोलते हैं वोमेन, तीन डब्लू कर दें, या फिर यहाँ पे आप महिला भी लिख, पुरुष भी लिख सकते हैं और यहाँ पे महिला भी लिख सकते हैं, ठीक है। जो आपको मर्जी है वो लिखें, आपको बस डिजिट सही लिखना है। पांच महिला की, पांच पुरुष किसी काम को चार दिन में, जबकि तीन महिला उसी काम को पाँच दिन में करता है, तो क्या कहता है कि तो पुरुष व महिला का कार्य क्षमता का अनुपात क्या होगा। एक बात बताइए दोस्तों कि पांच पुरुष है जो किसी काम को चार दिन में करता है, अगर एक पुरुष को इस काम को पूरा करना हो तो कितने दिन लेगा? तो जाहिर सी बात है पांच पुरुष काम करेगा तो ज़्यादा काम होगा, ज़्यादा काम, काम होगा तो कम समय लगेगा। लेकिन अगर एक पुरुष काम करेगा तो कम काम होगा और ज़्यादा समय में क्या होगा, काम खत्म होगा। तो पांच पुरुष किसी काम को चार दिन में खत्म करता है, तो एक पुरुष उस काम को कितने दिनों में खत्म करेगा? तो आपको क्या करना है, पाँच से चार में गुना कर देना, पाँच से चार में गुना करेंगे बीस आ जाएगा। उसके बाद उसी तरीके से तीन महिला है जो किसी काम को पाँच दिन में खत्म करती है, तो एक महिला कितने दिनों में, तो तीन पचे आपको क्या कर देना है, पंद्रह। अब आप क्या करें दोस्तों कि बीस दिन और पंद्रह दिन आ गया, अब यहाँ पे कर दीजिए पुरुष और एक तरफ लिख दीजिए महिला। पुरुष हो गया, महिला हो गया। पुरुष कितने दिनों में? 20 दिनों में। महिला कितने दिनों में? 15 दिनों में। आप क्या करें, दोनों का अनुपात निकाल दीजिए। ये पाँच से लगेगा चार और ये पाँच से लगेगा तीन। ये जो अनुपात आया दोस्तों, अब कितना बच्चे हैं जो ये चार अनुपात तीन आंसर बता रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। गलत किस लिए दोस्तों? क्योंकि ये जो क्षमता आया वो आया समय का क्षमता, ये क्षमता आया समय का, क्योंकि यहाँ पे दिन दिया हुआ था तो समय का क्षमता आया। आपसे प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है कि कार्य क्षमता का अनुपात। तो एक बात आप लोग जान ले आज, अगर आप लोग मेरा पिछला वीडियो देखे होंगे तो उसमें हमने बताया भी था कि समय का जो अनुपात होता है वो कार्य के अनुपात से क्या होता है, अपोजिट होता है। तो यहाँ पे आपको कार्य क्षमता का अनुपात पूछ रहा है, तो समय क्षमता का अनुपात का उल्टा होता है कार्य क्षमता का अनुपात। तो समय का अनुपात है चार अनुपात तीन, तो कार्य क्षमता का अनुपात कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन अनुपात चार। ये हो जाएगा आपका कार्य क्षमता का अनुपात। तो ये हो गया आपका आंसर। तो ये तो रहा कल का होमवर्क दोस्तों। आज का जो हमारा पहला प्रश्न बनता है, उन पहला प्रश्नों को हम लोग देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा क्या कहता है कि 10 पुरुष किसी काम को 6 दिन में, 10 पुरुष किसी काम को 6 दिन में पूरा करते हैं तथा 6 महिला इसी काम को 5 दिन में तथा 5 बच्चे इसी काम को 8 दिन में पूरा करते हैं, तो इनका कार्य क्षमता का अनुपात क्या होगा। उसी टाइप का प्रश्न है दोस्तों, बस इसमें आपको बच्चा, महिला और पुरुष दिया गया। बस उसमें क्या था, सिर्फ महिला और पुरुष था, लेकिन इसमें एक बच्चा भी दिया। आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। कैसे नहीं घबराना है, इसको हम सॉल्व कर ही लेंगे, तो घबराना क्यों है दोस्तों, आप सॉल्व कर लीजिए। क्या आपको कहा जा रहा था दोस्तों, आपको जो जो कहा जा रहा है उसको आप क्या करें, आप एकदम लिखते चले जाएं। कह रहा था यहाँ पे कि 10 पुरुष, तो 10 पुरुष हम लिख देंगे। कह रहा था आपको कि 10 पुरुष, ठीक है, इसको थोड़ा सा मोड़ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे सके, सॉल्व करेंगे जो। देखिए कह रहा था कि 10 पुरुष, क्या कह रहा था दोस्तों, 10 पुरुष, तो 10 पुरुष हम लिख देते हैं। 10 पुरुष किसी काम को के दिन में करता है, 6 दिन में करता है, जबकि छः महिला, छः महिला है जो उसी काम को कितने दिनों में, 5 दिन में करता है, जबकि 5 बच्चे, बच्चे भी काम कर रहे हैं तो 8 दिन में ये करते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हुआ, आपको वही उसी कॉन्सेप्ट पे बनाना है कि 10 पुरुष किसी काम को 6 दिन में करता है, तो एक पुरुष करेगा तो जाहिर सी बात है ज़्यादा समय लगेगा। कितना ज़्यादा, तो आपको इससे गुना करना होता है, तो 10 में 6 का गुना जाएगा 60 हो जाएगा। 6 महिला किसी काम को 5 दिन में, तो एक महिला किसी काम को छः पच्चीस तीस दिन में, 5 बच्चे किसी काम को 8 दिन में, तो एक दिन में एक बच्चा किसी काम को कितने दिनों में करेगा? चालीस दिनों में करेगा। ये आ गया साठ तीस चालीस। तो ये जो साठ तीस चालीस आया दोस्तों, ये क्या हो गया? एक तरफ आप, अब आपको लिखना है पुरुष हो गया ये, एक तरफ महिला लिखेंगे और एक लिखेंगे बच्चे, क्योंकि बच्चे भी काम कर रहे हैं। पुरुष कितने दिनों में? साठ दिनों में, महिला तीस दिनों में और बच्चे चालीस दिनों में। इसको अनुपात लगा दीजिए। ये जो अनुपात आया, पहले आप इसको क्या कर लें, कट कर लें, कट कट, यानी छः अनुपात तीन अनुपात चार आया। तो ये जो छः अनुपात तीन अनुपात चार जो आया वो आया क्या दोस्तों, समय का ये अनुपात आया। किसका आया? समय का अनुपात आया। आपसे प्रश्न में क्या पूछ रहा है कि कार्य क्षमता, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा गया कि इनकी कार्य क्षमता का अनुपात क्या होगा। तो कार्य क्षमता का अनुपात आपको निकालना है, तो इसका अपोजिट होता है, ठीक है। इसका क्या होता है दोस्तों, अपोजिट होता है। तो जब तीन अनुपात दिया हुआ रहे तो हमको इसका अपोजिट करने के लिए क्या करना होता है दोस्तों, हम ऐसे नहीं करेंगे कि चार अनुपात तीन अनुपात छः, तब गलत हो जाएगा। आपको यहाँ पे एक ट्रिक समझना है कि आपको जैसे पुरुष का निकालना है तो पुरुष वाला अनुपात को ढक लीजिए, अब बाकी दो अनुपात जो महिला बच्चा को बचा उसको गुना कर लीजिए। तो तीन अनु तीन गुने चार, तीन गुने चार करेंगे बारह, तीन चौके बारह, तो यहाँ पे आप लिख दें बारह, अनुपात है तो अनुपात। उसके बाद आप महिला का निकाल रहे हैं तो महिला वाला का ढक लीजिए, यहाँ पे ढक लिए, बचा क्या, बच्चा और पुरुष, तो बच्चा पुरुष को गुना कीजिए, छः चौके कितना हो गया, चौबीस हो गया। उसके बाद अनुपात है तो अनुपात। अब हमको बच्चा वाला का निकालना है, जिसका निकालना रहे उसको आप ढक ले, बाकी दो को गुना कर लीजिए, छः तिया के कितना हो गया, अठारह हो गया। इसको जब आप काटोगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छः दूनी के बारह, छः चौके चौबीस और छः तिया अठारह, अर्थात दो अनुपात चार अनुपात तीन जो होगा वो इसका कार्य अनुपात होगा, कार्य क्षमता का अनुपात होगा। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये समझ गए होंगे, बिल्कुल इजी है, आपको बस समझना है। अगर अगर समझ में नहीं आता तो कमेंट में बताइए आप, तभी तो हम आपको फिर से समझा पाएंगे, ठीक है। तो इसको आप क्या करें दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट लें आप, स्क्रीनशॉट लेकर आप कॉपी में नोट करेंगे, प्रश्न को ज़रूर नोट करें। प्रश्न हमारा क्या था, एक बार फिर से हम लोग प्रश्न की ओर आते हैं। कहता है दस पुरुष की किसी काम को छः दिन में पूरा करता है तथा छः महिला उसी काम को पाँच दिन में तथा पांच बच्चे इसी काम को आठ दिन में पूरा करते हैं, तो इनका कार्य क्षमता का अनुपात ज्ञात करना था, जो कि हम लोगों ने ज्ञात कर लिया। इसका आंसर जो आया वो आया दो अनुपात चार अनुपात तीन। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो अनुपात चार अनुपात तीन, ठीक है, ये हो गया। तो इसको आप लोग नोट करें।
चलिए सेकंड नंबर हमारा प्रश्न कह रहा है कि चार पुरुष किसी काम को पाँच दिन में पूरा करता है। चार पुरुष किसी काम को पाँच दिन में पूरा करता है तथा पाँच महिला उसी काम को छः दिन में पूरा करे तो एक पुरुष व एक महिला मिलकर कितने समय में काम को पूरा करेंगे? ये आपका प्रश्न है, ठीक है। तो इसमें भी आपको वही तरीका अपनाना है, हमारा तरीका बदलने वाला नहीं है, हमारा तरीका वही है, क्योंकि हमने पूरे जितना भी वीडियो हमने बताया है सारे वीडियो में बस एक ही ट्रिक बताते हैं और उसी एक ट्रिक के द्वारा सारे प्रश्न सॉल्व हो जाता है। आपको कह रहा चार पुरुष, चार पुरुष पहले कह रहा, आपको लिख लेना है पहले चार पुरुष, चार पुरुष हमने लिख दिया, ठीक है, लिख दिया। अब कहता है कि पांच महिला, तो पांच महिला भी लिख देते हैं। चलिए अब कहता है क्या कि एक पुरुष, क्या कह रहा था कि चार पुरुष किसी काम को पांच दिन में पूरा करे तथा पांच महिला उसी काम को छह दिन में पूरा करे, तो तो यहाँ पे आ गया। तो यहाँ से आप क्या कह रहा है कि तो एक पुरुष व एक महिला कितने समय में काम को पूरा करेंगे। आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक बात बताइए कि चार पुरुष है जो किसी काम को पाँच दिन में कर रहा था, जबकि पांच महिला किसी काम को छः दिन में, तो एक पुरुष है जो इस काम को ख़त्म करने में कितना समय लेगा, तो पाँच सौ के बीस दिन, और पांच महिला छः दिन में करती है तो एक महिला कितने दिनों में करेगी, छः पचे तीस। जब आप बीस और तीस का क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे, एलसीएम आ जाएगा आपका साठ, बीस का भाग आ जाएगा तीस में, बीस का भाग आ जाएगा साठ में, कितना हो जाएगा तीन, और तीस का भागा साठ में जाएगा दो हो जाएगा। अर्थात कहने का मतलब है ये निकला कि एक पुरुष है जो एक दिन में तीन काम करेगा और एक महिला है जो एक दिन में दो काम करेगी। अब दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करता है, तो तीन दो पाँच, पाइप और टंकी वाला में ये ट्रिक हमने बताया था, उसी ट्रिक को यूज कर रहे हैं। तीन दो पाँच काम करता है एक दिन में, ये एक दिन में करता है पाँच, तीन दो पाँच काम। कुल काम कितना करना है, तो जो एलसीएम आता है वो कुल काम होता है। साठ काम करना है और एक दिन में पाँच काम खत्म करता है, तो साठ काम करने में कितना समय लगेगा, तो बारह पच्चीस के साठ, बारह दिन इसका आंसर आ गया। आप लोग समझे कि नहीं दोस्तों? बिल्कुल समझ गए होंगे। चलिए हम लोग अगले प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। चलिए हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, इसकी ओर जरा बढ़ते हैं। देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा था, कह रहा था कि तीन पुरुष किसी काम को छः दिन में पूरा करे तथा पांच महिला इसी काम को अठारह दिन में पूरा करे, तो चार पुरुष व दस महिला मिलकर कार्य को कितने समय में पूरा करेंगे। आपको वही तरीका अपनाना है दोस्तों कि तीन पुरुष है जो छः दिन में करता है, पांच महिला है जो अठारह दिन में करता है। तो एक बात बताइए, तीन पुरुष किसी काम को छः दिन में करता है तो एक पुरुष को उस काम को ख़त्म करने में कितना समय लगेगा? तो तीन गुणे छः अठारह दिन लगेगा। उसी प्रकार से पांच महिला किसी काम को अठारह दिन में ख़त्म करती है तो एक महिला को काम खत्म करने में ज़्यादा समय लगेगा। कितना ज़्यादा? तो पाँच गुणे अठारह कर देंगे, अठारह पच्चीस नब्बे दिन। अब क्या करेंगे कि अठारह नब्बे का एलसीएम आप निकालेंगे, नब्बे एलसीएम आ जाएगा, ये बात आपको पता है। अब यहाँ पे देखिए अट्ठारह का भागा नब्बे में जाएगा पाँच आ जाएगा, नब्बे का भागा नब्बे में जाएगा एक आ जाएगा। अब कितना बच्चे क्या करते हैं कि इस पाँच और एक को जोड़कर क्या करते हैं, पाँच और एक को जोड़कर और जितना आता है उससे नब्बे में भाग देकर बताते हैं आंसर, जो कि गलत है। वो कब होता है दोस्तों, ये जो निकला पाँच और एक आया, वो आया कि एक पुरुष है जो एक दिन में पाँच काम करता है, जबकि एक महिला जो एक दिन में एक काम करती है। तो दोनों मिलकर काम करता, बोलता एक पुरुष और एक महिला मिलकर काम करता, कितने दिनों में काम करता है, तब ना ये दोनों को जोड़कर इस नब्बे में भाग दे देते। लेकिन यहाँ पे एक पुरुष नहीं बोल रहा है, कितने पुरुष बोल रहा है दोस्तों, बोल रहा है चार पुरुष और दस महिला। तो एक पुरुष है जो एक दिन में पाँच काम, तो चार पुरुष एक दिन में कितने काम, बीस काम। उसी प्रकार से एक महिला एक दिन में एक काम, तो दस महिला बोल रहा है यहाँ पे, तो दस महिला कितने, तो दस गुने एक कर दीजिए आप, दस दिन। अब कह रहा दोनों मिलकर, यानी चार पुरुष और दस महिला मिलके, तो चार पुरुष मिलके एक दिन में बीस काम और दस महिला मिलके एक दिन में दस काम, तो बीस और दस तीस, यानी पुरुष और महिला दोनों मिलके काम कितने दिनों में करता, कितना एक दिन में कितना काम करता है, तीस काम करता है। और टोटल काम कितना करना है, तो जो एलसीएम आता है वो टोटल काम करना होता है, यानी एलसीएम है नब्बे, नब्बे में आप क्या करें, तीस से भाग दे देंगे, क्या हो जाएगा दोस्तों, तीस तिया के नब्बे, तीन दिन में ये काम को पूरी तरीके से खत्म कर लेगा। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अगला जो हमारा प्रश्न है दोस्तों वो क्या है, कहता छह लड़के या चौदह पुरुष, यहाँ पे या है, या है तो यहाँ पे थोड़ा सा बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है, आपको सॉल्व करना है। और कैसे सॉल्व होगा वो हम सिखाएंगे। कहता छः लड़के या चौदह पुरुष किसी काम को अठारह दिन में पूरा करे तो तीन लड़के और दस पुरुष मिलकर कितना समय लेंगे। छः लड़के या चौदह पुरुष किसी काम को अठारह दिन में पूरा करे तो तीन लड़के व दस पुरुष मिलकर कितना समय लेंगे। आपको क्या करना है दोस्तों, उसी तरीके से बनाना है। करा छः लड़के, आप लोग लिख लें छः लड़के, ठीक है। उसके बाद कहता है क्या कि चौदह पुरुष, तो चौदह पुरुष भी लिख देते हैं, चौदह पुरुष।
अब कहता छह लड़के किसी काम को क्या करता है, छह लड़के किसी काम को 18 दिन में करता है और 14 पुरुष भी 18 दिन में करता है। यहाँ पे कह रहा था ना कि छः छः लड़के या 14 पुरुष किसी काम को 18 दिन में, अर्थात छः के सामने भी 18 लिखाएगा, 14 के सामने भी 18 लिखाएगा। तो छः लड़के किसी काम को 18 दिन में ख़त्म करता है, तो एक लड़का कितने दिनों में, अठारह छः अठोत्तर से 108 दिन में, और चौदह लड़के चौदह सॉरी छः लड़के ये है और ये पुरुष है, चौदह पुरुष किसी काम को अठारह दिन में करता है तो एक पुरुष को कितना समय लग जाएगा दोस्तों, तो लग जाएगा 216 दिन। ठीक है, जब आप 108 और 216 का एलसीएम निकालोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, 216 हो जाता है। डिजिट बड़ा देखकर बच्चे हैं जो घबरा जाते हैं। आपको क्या करना है, 108 और 216 का सिंपल एलसीएम निकाल लेना, लघुत्तम जिसको बोलते हैं। 108 का भागा 216 में जाएगा, कितना आ जाएगा, दो हो जाएगा, और 216 का भागा 216 में जाएगा, कितना आ जाएगा दोस्तों, तो ये आ जाएगा आपका वन आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, वन आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेकिंग हो रहा हमारा क्वेश्चन में, यहाँ पे चौदह नहीं आप लोग चार लिखेंगे। ठीक है, छः लड़के या चार पुरुष किसी काम को अठारह दिन में पूरा करे तो तीन लड़के व दस पुरुष मिलकर कितने समय लेगा, तो यहाँ पे छः और चार हो गया, तो छः लड़के करेगा अठारह दिन में तो एक लड़के एक सौ आठ दिन में, चार लड़के अठारह दिन में तो एक लड़के कितने दिनों में, तो अठारह चौ कितना हो जाएगा दोस्तों, बहत्तर हो जाएगा। अब आपको ये पूरा कट करना है, 108 और बहत्तर का आप क्या कर दें, एलसीएम निकाल दें। 108 और अब बहत्तर का क्या कर दें दोस्तों, एलसीएम निकाल दें। तो जब 108 और बहत्तर का एलसीएम आप निकालोगे कितना आ जाएगा दोस्तों, आप निकालिए जल्दी से। तो 108 और बहत्तर का एलसीएम कितना हो जाता है दोस्तों, 216 हो जाता है। अब ये हमारा करेक्ट बनेगा। 108 का भागा जब 216 में जाएगा कितना हो जाएगा, दो। बहत्तर का जब आप भागा दोगे 216 में तो कितना हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा आप लोग जल्दी से बताइए। बहत्तर का जब आप भाग दोगे 216 में तो कितना हो जाएगा ये जल्दी से। तो बहत्तर का जब आप भाग दोगे 216 में कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन आ जाएगा। अब क्या कह रहा है, कितना बच्चे क्या करेंगे कि इसको इसको जोड़ के और गुना इसको इसको जोड़कर जितना आएगा उससे 216 में भाग देकर आंसर बता देंगे, जो कि सरासर क्या है दोस्तों, गलत है। यहाँ पे कब ऐसे होता, कब होता जब बोलता कि यहाँ पे कहता क्वेश्चन कि तीन लड़के व दस पुरुष मिलकर कितना समय मिलेंगे, इसके जगह पे कहता कि एक लड़के और एक पुरुष मिलकर कितने दिन में काम खत्म करेंगे। तो यहाँ पे ये दोनों को क्या करते हैं, जोड़कर और इसमें भाग दे देते हैं, आंसर आ जाता। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है तीन लड़के, तो ये जो आया एक लड़के का है, अर्थात एक लड़का एक दिन में दो काम करता है, तो तीन लड़का कितना काम करेगा, तो तीन दूनी छः काम करेगा। उसी तरीके से एक पुरुष है जो एक दिन में तीन काम करता है, तो कितना पुरुष, दस पुरुष, तो दस पुरुष कितना दिन में कितना काम करेगा, तीस काम करेगा। दोनों मिलकर कितना काम करेगा दोस्तों, तो दोनों मिलकर तीस अच्छो छत्तीस काम है, अर्थात एक दिन में छत्तीस काम करता है और टोटल काम करना है दो सौ सोलह काम, तो दो सौ सोलह काम कितने दिनों में करेगा, एक दिन में छत्तीस काम, तो दो सौ सोलह काम कितने दिनों में करेगा, जल्दी से आप बताइए कितने दिनों में करेगा दोस्तों। तो छत्तीस का भाग जब दो सौ सोलह में दोगे कितना आएगा, छः दिन, अर्थात छः दिन में ये काम पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आता है तो कमेंट में आप ज़रूर बताएँ, उसे हम समझाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। चलिए अगले प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। चलिए हमारा अगला प्रश्न और आखिरी प्रश्न क्या कहता है, कहता है चार पुरुष तथा छः महिला किसी काम को आठ दिन में पूरा करे, तीन पुरुष तथा सात महिला इसे दस दिन में पूरा करे, तो बीस महिला मिलकर इस काम को कितने समय में पूरा करेंगे। ये प्रश्न दोस्तों बच्चा को हमेशा उलझन में डाल देता है, लेकिन आपको उलझना नहीं है, आपको हम बिल्कुल एकदम सिंपली तरीके से बनाने के लिए बताएंगे। क्या कह रहा कि छः पुरुष, तो छः पुरुष, पुरुष को बोलते हैं मैन, आप लिख लें। फिर कहता तथा, तथा का मतलब होता है जोड़, कहता छः महिला, तो महिला को बोलते हैं वोमेन, डब्लू लिख दीजिए। फिर कहता है कि चार पुरुष और छः महिला किसी काम को कितने दिनों में, तो आठ दिनों में, आप आठ दिन लिख दें। फिर कहता तीन पुरुष, तो फिर आप लिखें तीन मैन लिख दें। फिर कहता क्या कि सात महिला, तो सात महिला कितने दिनों में, दस दिनों में खत्म करता है। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक समीकरण बनाना है, यहाँ से आपको क्या एक समीकरण बनाना है। एक बात बताइए कि ये आठ से ये दोनों में गुणा करना है, आठ से इस छः में भी करना है, और यहाँ पे चार है, चार छः नहीं है, यहाँ पे चार महिला बोल रहा है, यहाँ चार पुरुष बोल रहा है, तो चार मैन। तो जब आठ में चार से आप भाग गुना करोगे कितना आ जाएगा दोस्तों, तो ये आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, आठ चौके के बत्तीस एम प्लस आठ छक्के के अड़तालीस, क्या आ जाएगा दोस्तों, डब्लू। उसी तरीके से दस से इसमें गुना करना है तो दस दिया के क्या हो जाएगा, तीस एम, अब प्लस में क्या हो जाएगा, दस सत्ते के सत्तर डब्लू हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब आपको समीकरण बना देना है, बत्तीस एम अब प्लस अड़तालीस डब्लू बराबर में तीस एम अब प्लस में सत्तर डब्लू। अब आप क्या करें, एम को एम तरफ और डब्लू को डब्लू तरफ कर लीजिए। बत्तीस एम इधर बराबर के ये साइड तीस एम प्लस में इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। उसी तरीके से सत्तर डब्लू बराबर के ये साइड अड़तालीस डब्लू प्लस में इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। यहाँ से बचता है दो एम, और दो एम बराबर में क्या बच जाता है दोस्तों, बाईस डब्लू बच जाता है। तो एम बराबर में कितना हो जाएगा, बाईस बटा दो करोगे कितना आ जाएगा दोस्तों, ग्यारह। ठीक है, अर्थात एक महिला है जो ग्यारह डब्लू आ जाएगा, एक महिला, एक जो महिला है वो एक आदमी है जो ग्यारह महिला के बराबर काम करता है। एक महिला, एक आदमी है जो ग्यारह महिला के बराबर काम करता है। अब आपका प्रश्न क्या कह रहा था कि चार पुरुष, ठीक है, तो चार पुरुष है, तो चार पुरुष यानी कि एक पुरुष कितना काम करता है, ग्यारह काम, तो चार पुरुष कितना, तो ग्यारह चौके कितना हो जाएगा, चौवालीस काम हो जाएगा, यानी चौवालीस वोमेन के बराबर काम करेगा। ठीक है, तो ग्यारह, चार पुर, एक पुरुष ग्यारह वोमेन हो गया, तो चार पुरुष कितना वोमेन के बराबर काम, तो ग्यारह चौके चौवालीस वोमेन के बराबर काम। और यहाँ पे बोल रहा कि छः महिला, तो महिला चौवालीस डब्लू तो पहले से और छः महिला फिर से कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा पचास डब्लू। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, हो जाएगा ना दोस्तों। तो अब कहता है क्या कि ये तो पूरा महिला में बदल गया। अब कहता है कि 20 महिला मिलकर इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो 20 महिला मिलकर, तो 20 वोमेन इस काम को कितने दिनों में, यानी डेज निकालना है। तो अब आप यहाँ से एक बात बताइए कि ये वाला कॉन्सेप्ट आपको आया कि नहीं, कि 50 जो वोमेन था, 50 जो पुरुष था, पचास डब्लू इंटू आठ दिन में पूरा करता है, यानी चार पुरुष और छः महिला, तो चार पुरुष के बराबर तो हो गया चार पुरुष और छः महिला, यानी पचास डब्लू हो गया कितने दिनों में, आठ दिनों में, यानी एम इंटू डी बराबर, ये वाला आपको तरीका आता ना कि एम इंटू डी बराबर में M one into D one बराबर में M two into D two, तो यही तरीका आपको अपनाना है। तो एक तो समीकरण बन गया यहाँ से कि पचास डब्लू इंटू आठ, आ एक समीकरण अब आपको यहाँ से बना देना, ठीक है, एक समीकरण आपका यहाँ से बन जाएगा। तो यहाँ से कह रहा कि, कि 20 महिला कितने दिनों में, तो 20 महिला कितने दिनों में, तो 20 गुने मान लिया कि डी दिनों में करेगा, ठीक है, यहाँ से ये हो जाएगा। अब यहाँ से आप इसको क्या करें, सॉल्व कर ले, वही आंसर आ जाएगा। क्या हो जाएगा, ये चार से लगेगा, ये लगेगा कितने से, पाँच से लगेगा पाँच चौके, पहले तो यहाँ से जीरो से जीरो कैंसिल कर दीजिए, अब ये दो बच गया, अभी दो चौके कितना हो गया आठ, अब इधर पाँच गुने चार बचा बीस बराबर में डी, अर्थात दिन कितना आ गया बीस। महिला है जो इस काम को कितने दिनों में ख़त्म करेगी, बीस महिला मिलकर इस काम को तो बीस दिनों में ख़त्म करेगी। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा महिला और पुरुष है तो इसीलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना, कभी डब्लू बोला जाता है, कभी वुमेन, कभी मैन को वुमेन बोल देते हैं, तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपको सॉल्व करने आना है, आपको डिजिट सही लिखना है, बोलने में आप कुछ भी बोले डिजिट आपको सही लिखना है, क्योंकि आपको जब जहाँ पे आप एग्ज़ाम देने जाएंगे वहाँ पे आपको चुपचाप से लिखना है, चुपचाप से बनाना है, बोलना नहीं है, ठीक है। आपको भाषण नहीं देना है, आपको प्रश्न सॉल्व करके जो सही ऑप्शन है ऑप्शन में टिक आउट करना है। तो दोस्तों इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। ये हमारा समय और काम का सेकंड पार्ट था और अभी ख़त्म नहीं हुआ, हमारा थर्ड पार्ट भी जल्द आने वाला है। तो आप लोग क्या करें, इसको कॉपी में सारे प्रश्नों को नोट करें और नोट करने के बाद उसको अपने से बनाने की कोशिश करें, और नहीं बनता है आप लोग कमेंट में बताइए। कोई भी प्रश्न हो, पाइप टंकी, समय और काम और पास फेल परसेंटेज वाला कोई भी प्रश्न हो, आप लोग कमेंट में बताइए कि हम में से ये प्रश्न नहीं बन रहा। हम कोशिश करेंगे कि उस टाइप का जितना भी प्रश्न हो उसको हम एक ही ट्रिक से सॉल्व करके आपको बता दें। तो चलिए दोस्तों, हमारे वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद। आप लोग हमारे वीडियो को देखते हैं, शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, इससे मुझे बहुत खुशी मिलता है। और दोस्तों मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको अच्छा लगता है सच में, तो जो बच्चा ऐसा नहीं करते हैं वो प्लीज़ क्या करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो बच्चे अपने पैसा के कारण नहीं पढ़ाई कर पाते हैं कोचिंग क्लासों में जाकर, उनके लिए मैं फ्री शिक्षा देता हूं, तो वो फ्री शिक्षा का लाभ उठा सके। हमारा, हमारे द्वारा ये जो टाइम को क्या किया जा रहा है, व्यतीत किया जा रहा है, इस टाइम को व्यर्थ ना जाने दें। सारे बच्चे देखें, जो गरीब बच्चे हैं वो देखें। सबसे पहले गरीब बच्चे के लिए ही ये वीडियो बनाया जाता है, क्योंकि गरीब बच्चों को कोचिंग जाने का पैसा नहीं होता है, ऐसे में उनको पढ़ने की जो चाहत है वो अधूरी हो जाती है। तो उन्हीं चाहत को पूरा करने के लिए हमारे तरफ से एक छोटी सी कोशिश है। तो आप लोग क्या करें, हमारे, हमें ढेर सारा प्यार दें और अपने छोटे भाई को इजाज़त दें। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।